नमस्कार, आप देख रहे हैं Hum Log और मैं हूँ नगमा। भारत और कनाडा के बीच बीते कुछ दिनों से कूटनीतिक तनाव जारी है और इन सब के बीच सबसे ज्यादा अगर परेशानी उठानी पड़ रही है किसी को तो वो हैं वहाँ पर पढ़ रहे, यानी कि कनाडा में पढ़ रहे भारतीय छात्रों को, या फिर उन छात्रों को जो कनाडा जाने का प्लान कर रहे थे, या फिर उन लोगों के परिवारों को जिनके लोग कनाडा में रहते हैं। एक आंकड़ा है आईआरसीसी का साल 2022 का, जिसके मुताबिक छात्र वीजा पर कुल अंतर्राष्ट्रीय छात्र जो कनाडा में हैं वो आठ लाख सात हज़ार सात सौ पचास हैं। तो उनमें से अंतर्राष्ट्रीय छात्रों में जो भारत के छात्र हैं वो लगभग चालीस फीसदी हैं, तीन लाख उन्नीस हज़ार। अब सबसे ज़्यादा भारतीय जो हैं अब वो सातवें नंबर पर हैं जो कनाडा में रह रहे हैं और चौदह लाख से ज़्यादा लोग भारतीय मूल के हैं कनाडा में रहने वाले। चार करोड़ की आबादी में तीन दशमलव सात फीसदी भारतीय हैं, जिसमें कि सिखों की आबादी सात दशमलव सात फीसदी, सात दशमलव सात लाख है, यानी कि लगभग दो फीसदी। और पंजाब के बाद सबसे ज़्यादा सिख आबादी कनाडा में है। बीते 20 सालों में ये आबादी वहां पे दोगुनी हुई है। पंजाब हरियाणा के लोगों का सबसे पसंदीदा देश कनाडा बना है। 2022 में एक लाख भारतीय स्थायी निवासी बने हैं कनाडा के। तो ये है वहां पर जो भारतीय लोगों की मौजूदगी है उसके बारे में कुछ आंकड़े। जी ट्वेंटी के दौरान प्रधानमंत्री मोदी और कनाडा के प्रधानमंत्री Justin Trudeau के बीच जो पुल असाइड बैठक हुई उसमें आ, कई बातें हुई थी। तो आपको पहले इस टाइमलाइन के जरिए हम दिखा देते हैं कि कब क्या कैसे हुआ और ये कूटनीतिक तनाव शुरू कब हुआ। तो 10 सितंबर को PM Modi ने Justin Trudeau से भारत विरोधी गतिविधियों पर चिंता जताई जो कनाडा में चल रही थी। 16 सितंबर को भारत ने कनाडा के साथ व्यापार वार्ता रोक दी। 19 सितंबर को कनाडा के प्रधानमंत्री ने खालिस्तानी आतंकी निज्जर की हत्या में भारत की भूमिका के आरोप लगाए, यानी साफ तौर पे कहा कि इसमें भारत का हाथ है। 19 सितंबर को भारत ने ट्रूडो के आरोपों को निराधार बताते हुए खारिज किया और फिर भारत और कनाडा दोनों ने वरिष्ठ राजनयिकों को निकाला। तो कूटनीतिक समस्या की शुरुआत हो गई। 20 सितंबर को भारत ने छा-, भारत ने छात्रों और कनाडा जाने वालों के लिए एक एडवाइजरी जारी की। 21 सितंबर को कनाडा में खालिस्तानी आतंकी के साथी सुखदूल सिंह सुखा की हत्या हुई। भारत ने कनाडा के नागरिकों के लिए वीजा सेवा को निलंबित कर दिया।
तो ये एक टाइमलाइन है कि कैसे ये कूटनीतिक तनाव शुरू हुआ और इस बीच एक अहम बयान अब आया है बांग्लादेश की तरफ से भी। द हिंदू अखबार के मुताबिक बांग्लादेश के विदेश मंत्री ए के अब्दुल मोमेन ने कहा है कि कनाडा हत्यारों की पनाहगाह बन गया है, क्योंकि शेख मुजीबुर रहमान के परिवार और उनकी खुद की हत्या, परिवार के सदस्यों की हत्या के जो मुख्य आरोपी हैं नूर चौधरी, वो उन्नीस सौ छियानवे से कनाडा में रह रहे हैं और कनाडा उनके प्रत्यर्पण के लिए तैयार नहीं। यूएन जनरल असेंबली में शामिल होने के लिए हमारे विदेश मंत्री S Jaishankar अमेरिका गए और न्यूयॉर्क के बाद जब वो वॉशिंगटन आए और कई बायलैटरल एंगेजमेंट उनकी थी, उस बीच उन्होंने ये साफ किया है कि भारत कनाडा में वीज़ा ऑपरेशन सस्पेंड नहीं करना चाहता, लेकिन वहां पे यानी कि कनाडा में जो हिंसा का माहौल है उसकी वजह से उसे ऐसा करना पड़ा है। पर जब अब ऐसी स्थिति बन गई है तो उसमें दोनों देशों के बीच जो, जो तनाव बना हुआ है उसका असर पड़ रहा है। जो स्टूडेंट्स हैं वहाँ पर, जो लोग इतनी बड़ी संख्या में भारत के भी वहाँ पे रहते हैं और कनाडा पे भी क्या असर पड़ सकता है अगर भारत और कनाडा के बीच में तनाव है, इन सब चीज़ों को समझने के लिए हमारे साथ मेहमान पैनल यहाँ पे मौजूद हैं। हमारे साथ हैं सुरेश गोयल जी, पूर्व राजदूत, और साथ ही दिल्ली स्टूडियो में हमारे साथ मौजूद हैं रीवा कैंट, जो कि स्टूडेंट एस्पिरेंट है, यानी कि ऐसे छात्र जो कनाडा जाना चाहते हैं। दिल्ली स्टूडियो में हमारे साथ प्रीत कैंट भी मौजूद हैं और इसके अलावा हमारे साथ जूम से जुड़ रहे हैं आदित्य भाटी, जो डायरेक्टर हैं ABS visa adviser private limited. बहुत ज़रूरी है इनसे बातचीत करना, समझना कि कितना असर इस पे पड़ा है, क्या हो रहा है। और आलोक बंसल, कैप्टन आलोक बंसल हमारे साथ हैं, डायरेक्टर इंडिया फाउंडेशन। बहुत धन्यवाद आप तमाम लोगों का। और इन सब के साथ साथ यहाँ मौजूद हैं स्टूडेंट्स हमारे साथ, ऐसे छात्र जिनमें से कुछ ऐसे भी हैं जो कनाडा जाने की चाहत रखते हैं, कनाडा में पढ़ना चाहते हैं। बहुत सारे जिनको शायद अभी नहीं ये पता कि वो आगे क्या करना चाहते थे, पर ये ऑप्शन लोगों के पास होता है, स्टूडेंट्स के पास, कि भविष्य में ऐसा कुछ हो सकता है। तो क्या है इनकी फिक्र, क्या है इनके सवाल, इस पर हमारा खास फोकस रहेगा आज Hum Log में इस बातचीत में। तो सबसे पहले यहाँ पे शुरुआत करते हैं जो हमारे साथ स्टूडेंट यहाँ पे मौजूद हैं गेस्ट्स। और सुरेश गोयल जी, मैं आपसे शुरुआत करूँ कि ये डिप्लोमेटिक राव जो दोनों के बीच में कूटनीतिक उलझन बनी हुई है या एक तनाव है, इस बीच में अब आपने देखा बांग्लादेश का बयान है, इधर यूएस की भी एक इन्वॉल्वमेंट किसी तरह की दिखती है। विदेश मंत्री S Jaishankar ने साफ तौर पे कहा है कि किसी ये जो हिंसा का या आतंक का माहौल वहां बना था, इसलिए हमें वीज़ा सस्पेंड करना पड़ा। कैसे, क्या दिख रहा है आपको आगे बढ़ते हुए भारत कनाडा के रिश्तों में?
अगर हम देखें जो कि आजकल की जो स्थिति है और किस तरह आगे बढ़ रही है, तो एक दो चीज़ें साफ है।
पहली बात तो ये है कि ये जो तनाव पैदा हुआ है वो तनाव पैदा हुआ क्योंकि कनाडा में वहाँ पर जो खालिस्तानी सेपरेटिस्ट या एक्सट्रीमिस्ट बोल लीजिए जो भी हैं, उनका जो नंबर है वहाँ पर वो काफ़ी सिग्निफिकेंट है। सिग्निफिकेंट का मतलब ये है कि कम से कम 500-600 के करीब है। ये नहीं कि जो चार लाख भारतीय वो सारे ही ऐसे हैं, बहुत कम लोग ऐसे हैं, लेकिन नंबर अच्छा खासा है 400-500 का, और वो काफ़ी जो है खालिस्तान के फेवर में करते रहते हैं ये। आ, दूसरी बात यह है कि जो अटकलें लगा रही हैं कि, कि इस समय जो है Justin Trudeau को, क्योंकि 2014 में इलेक्शन होने हैं, उस इलेक्शन के लिए जो वहाँ पर नेशनल डेमोक्रेटिक पार्टी है उस जगमीत सिंह की, उसे सपोर्ट चाहिए, तो इसके लिए भी वो जो खालिस्तानी एलिमेंट्स हैं उनको सपोर्ट करते हैं। तो जहाँ तक अगर मैं पूरा ये पॉलिटिकल सिचुएशन अभी देखूँ तो मेरा अपना जो असेसमेंट वो ये है कि कनाडा को भी भारत के रिश्ते उतने ही ज़्यादा अच्छे लगने ज़रूरत है जितने कि हम चाहते हैं कि कनाडा से हमारे रिलेशंस अच्छे बने रहें। तो ये जो अभी बीच में टकराव वाली स्थिति बनी है, आ, मुझे जो उम्मीद ये है कि कुछ समय के बाद में can election की डायनामिक्स देख लीजिए, जैसे भी देख लीजिए, कनाडा में जो अभी प्रधानमंत्री है ट्रूडो और उसके बाद में जो प्रधानमंत्री आएंगे उनको भी ये समझ में आएगा, वो देखेंगे कि भारत के रिश्ते ख़राब करने में उन्हें कोई मिलने वाला नहीं है, नुकसान ही होगा।
स्थिति है वो ये है कि तनाव बना हुआ है और ये जो तनाव है ये कब कम होगा, ये ज़रूर आपने जैसा कहा कि Justin Trudeau के अपने पॉलिटिकल कंपल्शंस हैं, उनकी अपनी राजनीति है जिसकी वजह से शायद ये वहाँ पे ये हो रहा है। इस समय कैप्टन आलोक बंसल, भारत और कनाडा को एक दूसरे की ज़रूरत है। हमने आंकड़े ये बताए कुछ कि किस कितने बड़ी तादाद में भारत के छात्र कनाडा में हैं, कनाडा को भी भारत की ज़रूरत है। इन दोनों की जो आपसी जो इनका रिश्ता रहा है वो एक दोस्ताना रिश्ता रहा है। तो कनाडा और भारत को एक दूसरे की ज़रूरत है, कैसी, क्यों ज़रूरी है, ये थोड़ा आप हमें समझाएंगे।
देखिए, एक जमाना था जब हमारे यहाँ परमाणु संयंत्रों के लिए हमें कनाडा से ईंधन मिलता था, कनाडा के साथ हमारा अच्छा योगदान था। लेकिन एक समय था जब कनाडा एक विकसित राष्ट्र था और भारत एक विकासशील राष्ट्र था और आर्थिक रूप से काफी कमजोर था। और ऐसे में अधिकांश छात्र छात्राएं या जो लोग बाहर माइग्रेट करना चाहते थे और जो संयुक्त राज्य अमेरिका नहीं जा पाते थे, उनमें से अधिकांश कनाडा जाके पढ़ते थे, वहां पे रोजगार करते थे, क्योंकि कनाडा की जो इमिग्रेशन पॉलिसी थी वो रिलेटिवली लिबरल थी। और इसी का कारण है कि जो आप बोल रहे हैं कि आज कनाडा में एक बड़ी संख्या भारतीय मूल के लोगों की है, विशेषकर पंजाब से गए हुए लोगों की, क्योंकि कनाडा की सरकार आज भी इमिग्रेशन को एंकरेज करती है और लोग आज भी अभी तक जा रहे थे। आ, हमारे दोस्ताना संबंध रहे, लेकिन
इन ये जो ये जो इमिग्रेंट्स हैं या जो भारतीय छात्र में वो बहुत अहम रोल निभाते हैं कनाडा में, इनका कितना महत्व है वहां पे और किस तरह से उनकी इकोनॉमी में?
देखिए जो जो उनकी अर्थव्यवस्था है उसमें ये एजुकेशन सेक्टर महत्वपूर्ण है और एजुकेशन सेक्टर में भारत से जाने वाले विदेशी छात्र सबसे ज्यादा है। जब हम विदेशी छात्रों की बात करते हैं, विशेषकर विकासशील राष्ट्रों से देखते हैं, तो एक अर्थव्यवस्था में उनकी एक काफी बड़ा है। प्रधानमंत्री ट्रूडो की उदारवादी जो विचारधारा है, मैं उसका विरोध नहीं करता, लेकिन उदारवाद आपका आतंकवाद का समर्थक नहीं बन सकता। और जो विदेश
पर यहाँ पर दिखता दिख ऐसा रहा है जिस तरह के जयशंकर, हमारे विदेश मंत्री S Jaishankar ने भी कहा कि उदारवाद सही और फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन का हम समर्थन करते हैं, लेकिन ये अगर हिंसा भड़काने में इसका इस्तेमाल हो तो फिर इसकी निंदा जो है वो ज़रूरी है। इसमें अमेरिका का अब क्या रोल है भारत कनाडा के जो बीच कूटनीतिक तनाव चल रहा है? लेकिन पहले जो हम अब एक बहुत अहम पहलू पर बात करना चाहते हैं वो स्टूडेंट्स के भविष्य के बारे में और किस तरह से फ़र्क पड़ रहा है इस कूटनीतिक तनाव का, जो वहाँ पढ़ रहे हैं बच्चे, जो छात्र हैं या जो लोग वहाँ पर रह रहे हैं। तो हमारे साथ स्टूडियो में भी ऐसे मौजूद हैं लोग और जूम के ज़रिए भी जुड़े हुए हैं। तो यहाँ पे रीवा और प्रीत हैं। मैं आपसे, आपकी इस समय सबसे बड़ी चिंता क्या है प्रीत?
आ, कोई भी चिंता नहीं है हमारी तो दोनों की।
हम्म
एज रीवा है मेरी डॉटर और वो प्लानिंग कर रही है कनाडा जाने के लिए। My son is already there in Alberta and वो अपने हाँ यस
तो फिर तो बहुत दिलचस्प ये आपसे समझना कि आपके बेटे वहाँ पे हैं, तो इस समय वहाँ पर स्थिति क्या है? जब ये तनाव बना हुआ है तो आप लोगों का कंसर्न रहा कुछ?
बिल्कुल cool and normal, nothing will be there, कुछ भी नहीं है वहाँ पर। एवरी डे हम लोग बात करते हैं अपने बेटे के साथ और हम कहते हैं वहाँ का एटमॉस्फेयर क्या है। कहता मम्मा कल हमने टीवी देखा तो इंडिया के अंदर सब कुछ इतना कुछ बोल रहे हैं नेगेटिव, यहाँ पे कुछ भी ऐसा नेगेटिव नहीं है।
तो जो स्टूडेंट्स वहाँ पर उनको ऐसा कोई कुछ महसूस नहीं हो रहा है?
आप कुछ भी नहीं, ओनली वो न्यूज़ चैनल पर ये देखते हैं भी इंडिया के अंदर पॉलिटिक्स ऐसे खेल रहे हैं, ऐसे खेल रहे हैं, उनके प्राइम मिनिस्टर ने ये चीज़ बोली है, वहाँ पर ये चीज़ बोली है। कहते हैं यहाँ पे एवरीथिंग is normal. ये जहाँ पर आपके मेजोरिटी ऑफ पंजाबीज ज़्यादा हैं वैंकूवर के अंदर, वहाँ पर होगा वन या टू परसेंट, बट अल्बर्टा के अंदर वन या टू परसेंट होगा, but hardly they listen any news in Canada भी ऐसा भी कुछ हो रहा है।
प्रोटेस्ट हैं कई जगह पे इस तरह की चीजें। hmm hmm हम्म हम्म
ओनली चैनल के थ्रू दे कन्वे भी हम कनाडा में ही है या हम लोग इंडिया में है, ऐसी न्यूज़ हमें इंडिया से सुनने को मिल रही है।
हम्म
This is political issue, nothing else.
हम्म पर इस पॉलिटिकल इशू का एक असर जो होता है, जैसे अभी देखिए वीज़ा सर्विसेज अगर सस्पेंड होती हैं तो एक चिंता बनती है कि फिर जो लोग आगे जाने वाले हैं उनके लिए कहीं कोई मुश्किल ना हो।
It will for the timing they have stopped, कुछ time frame है उन्होंने जो सस्पेंड किया है आ, एक महीने, दो महीने, तीन महीने, कभी ना कभी ये स्टार्ट होगा अगेन.
For the time suspend किया है, हाँ। हम्म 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 हम्म।
सो process will go smoothly.
तो आपकी बेटी जी, रीवा, किस चीज़ में आप मतलब अभी क्या पढ़ रही हैं, कब कहाँ जाना कब जाने की प्लानिंग हो रही थी,
फ़िलहाल तो मैं एमिटी यूनिवर्सिटी से बीसीए कर रही हूँ एंड मेरा फर्दर में ये है कि मैं कैलगरी अपने भाई के पास ही बिज़नेस एडमिनिस्ट्रेशन में कंटिन्यू करूँ।
कब जाने का प्लान था?
वो अभी वीज़ा प्रोसेस में है एप्लीकेशन, तो उसी का वेट हो रहा है।
हम्म तो ये जो वीज़ा प्रोसेस में अभी है, इसमें कुछ अभी देर हो रही है, अभी जाना था कुछ?
अभी।
नहीं नहीं, एक्चुअली में लास्ट ईयर शी मतलब उसको मिल गया था admission, but somehow some server down की वजह से we have not submitted the fee there.
हम्म
तो उन्होंने रिकॉल किया टू थ्री टाइम्स, बट uh, कुछ सर्वर का इशू था, we have not receive the mails.
Hmm
But now again दोबारा से ये स्टार्ट कर रही है सारा process, and maybe next year सितंबर और मई में वो जा सकती है।
hmm हम्म हम्म। मैं आपसे यही समझना चाह रही थी, बहुत अच्छी बात है कि किसी तरह की कोई चिंता नहीं है, कोई फ़र्क नहीं पड़ा है और सब कुछ सब चल रहा है ठीक तरह से। भारत और कनाडा के बीच जारी कूटनीतिक तनाव के बीच जो छात्रों का भविष्य या भारतीय जो कनाडा में रह रहे हैं उनकी क्या चिंताएँ, इस पर बातचीत हम जारी रखेंगे। आदित्य भाटी हमारे साथ हैं, आप डायरेक्टर हैं एप्स वीजा एडवाइजर। स्थिति क्या है इस समय जब वीजा सर्विसेज सस्पेंड वहां पे हुई हैं और जो कनाडा जाने वाले, हम ये भी देख रहे हैं कि बहुत बड़ी संख्या में भारतीय कनाडा जाते हैं, खास करके पंजाब और हरियाणा से। तो आदित्य जी, आप बताएंगे क्या स्थिति है अभी?
जी, अगेन लाइक दे रिपीटेड, कुछ भी नहीं है ऑन ग्राउंड। ऑन ग्राउंड जितने स्टूडेंट्स वहां पर हैं, अगर आप उनसे पूछें तो वहां ना ऐसी कोई फीलिंग है, ना कोई ऐसी डिस्कशन है, ना ऐसी कोई न्यूज है। That's one. Second thing is, Canada ने स्टूडेंट वीजा प्रोसेसिंग नहीं रोकी है या किसी और तरीके की वीजा प्रोसेसिंग भी नहीं रोकी। तो स्टूडेंट्स आज भी वीजा फाइल कर रहे हैं, वीजा आज भी प्रोसेस हो रहे हैं, आज भी अप्रूव हो रहे हैं। ऑन ग्राउंड कोई भी स्टूडेंट जो वहां पे पढ़ रहा है, किसी भी कॉलेज में, किसी भी शहर में रह रहा है, उसको किसी तरीके का स्ट्रेस या टेंशन नहीं है। तो ये जो है ये पॉलिटिकल इशू है, वो पॉलिटिकल लेवल पे अपनी डिस्कशंस करते रहेंगे पॉलिटिशियंस। एक आम स्टूडेंट का उससे ना कोई लेना देना है, ना वो लेना देना रखना चाहता है। और ऑन ग्राउंड अगर आप बात करें तो ना तो कैनेडियन सिटीजन्स की तरफ से, ना स्टूडेंट्स की तरफ से, इंटरनेशनल स्टूडेंट्स की तरफ से कोई भी इस बारे में कोई ऐसी कोई डिस्कशन हो रही है, ना कोई बात हो रही है। तो इसको अननेसेसरी अगर फियर फैक्टर यहाँ पे जो बच्चे जा रहे हैं, प्लान बना रहे हैं, वो सोच रहे हैं, तो उनको ज्यादा स्ट्रेस लेने की जरूरत है नहीं इस बात।
नहीं, अच्छी बात आपने कही कि अननेसेसरी इस पर पैनिक नहीं करना चाहिए और इसलिए शायद आपसे बात करना ज़रूरी है कि ये अच्छी बात है कि ऑन ग्राउंड कोई फ़र्क नहीं पड़ा स्टूडेंट्स को।
जी।
ये सही बात है कि जितना आप जो न्यूज़ में देखते हैं उससे पता चलता है, और ऐसे ज़मीनी स्थिति जो है वो ऐसी नहीं है कनाडा में भी। इसलिए जिनके बच्चे वहाँ पे पढ़ते हैं या जिनके लोग वहाँ पे रहते हैं उनको घबराने की या चिंता की स्थिति जो है वो नहीं बनी हुई है। कूटनीतिक तनाव है और ये आगे जाके हल होगा, पर जो लोग जाते हैं वहाँ पर हर साल या महीने, जो वीज़ा एप्लीकेशंस आती हैं, ये जो कुछ समय के लिए ही सही, टाइम बीइंग, अभी इन नंबर ऑफ एप्लीकेंट्स में या जो प्रोसेस है उसमें कुछ देरी या इस तरह की कुछ दिक्कतें दिखती हैं। ऑन ग्राउंड वहाँ क्या हो रहा है मैं ये नहीं पूछ रही आपसे आदित्य जी, पर जो वीज़ा प्रोसीजर है, जो लोग एप्लीकेंट्स होते हैं, जो संख्या होती है, उसमें क्या कुछ आपको इन इन दिनों जो तनाव है उसके बाद कुछ बदलाव दिखा है?
नहीं जी, आप किसी जो भी लोग इंडस्ट्री में हैं, किसी से भी बात कर लीजिए, कोई कॉलेज से, किसी भी एजेंट से, ना तो interest of students wanting to get admission, ना तो interest of students wanting to apply for visa, उसके अंदर कोई इम्पैक्ट नहीं आया है। जो वीज़ा की तैयारी करके बैठे थे, जिनका पेपर वर्क सारा कंप्लीट था, वो भी वीज़ा फाइल कर रहे हैं। जो एडमिशन्स के लिए आ रहे थे उसके अंदर कोई कमी नहीं हुई है और वीज़ा प्रोसेसिंग टाइम के अंदर भी कोई डिफरेंस नहीं पड़ा है।
हम्म। कितने जाते हैं, औसत क्या है, जैसे आप अगर बताएं कि वीजा एडवाइजर हैं।
पिछले साल करीबन सवा दो लाख, पिछले साल करीबन सवा दो लाख बच्चे गए थे। इस साल एक लाख पचहत्तर हजार से ऊपर ऑलरेडी क्रॉस हो चुका है, तो अगेन सवा दो लाख के आसपास का नंबर तो डेफिनेटली एक्सपेक्टेड है कि जाएगा।
हम्म।
तो अगेन किसी भी तरीके से ना तो प्रोसेसिंग टाइम्स का कोई ज़्यादा फर्क है, ना नंबर ऑफ एप्लीकेंट्स का कोई इम्पैक्ट हुआ है। Nobody is, they understand because जो जा रहे हैं उनके लोग कोई ना कोई यारी दोस्ती रिश्तेदारी है वहाँ पे, तो वो भी ऑन ग्राउंड चेक कर रहे हैं, तो कोई इम्पैक्ट एज सच नहीं है ऑन ऑन ग्राउंड यहाँ पर भी इंडिया वाले लेवल पे।
जी ठीक है, आप बिल्कुल, तो ये बातचीत हम जारी रखेंगे। स्टूडेंट्स यहाँ पर हैं, उनके लिए ये अच्छी खबर है कि अगर कोई ऑन ग्राउंड इस तरह का तनाव नहीं है या कोई परेशानी नहीं है, जो जाना चाहते हैं वो जाएं। अभी फ़िलहाल इस तरह की कोई स्थिति ज़मीन पे बदली नहीं है। तो एक छोटा सा ब्रेक लेंगे और उसके बाद हम ये बातचीत जारी रखेंगे कि ज़मीनी हालात सही हैं, कूटनीतिक स्तर पे जो तनाव बना हुआ है उसका आगे क्या असर पड़ सकता है, कितनी जल्दी हम उम्मीद कर सकते हैं कि भारत और कनाडा दोनों के ही हित में है, इसमें किसी के लिए भी विन विन सिचुएशन नहीं है अगर तनाव बना रहे तो, तो कैसे ये तनाव कम होंगे, इसकी कितनी उम्मीद है। एक ब्रेक के बाद ये चर्चा जारी रखेंगे। आप देख रहे हैं Hum Log और हम चर्चा कर रहे हैं भारत और कनाडा के बीच जारी कूटनीतिक तनाव की, क्या इसका असर छात्रों के भविष्य पे पड़ रहा है। अच्छी बात यह है अब तक जो सामने आ रही है बात कि जो लोग वहां पे हैं ज़मीनी स्थिति कुछ बदली नहीं है और जो जाने वालों की संख्या है यहाँ से वो भी बरकरार है और किसी तरह की कोई परेशानी उन्हें नहीं आ रही है।
इसका लेकिन जो कूटनीतिक स्तर पे आ, कुछ कुछ असर दिख रहा है वो कई जगहों पे हो रहा है और इसलिए कुछ चिंता बनी रहती है। कैप्टन आलोक बंसल, हमने हाल में देखा कि ग्लासगो में, ये कनाडा की बात नहीं है पर असर ये देखिए कि ग्लासगो में जो भारतीय हाई कमिश्नर हैं उनको गुरुद्वारे में उनको मुलाकात के लिए जाना था, उनका जो कार्यक्रम था वहां उन्हें जाने से रोका गया, जिसकी की निंदा की गई। तो जो कनाडा में हो रहा है उसका असर अलग अलग जगहों पर दिखता है और ये तनाव बार बार सामने आता है। तो ये एक चिंता इसलिए बनी रहती है कि इसका क्या असर दिखेगा और क्यों ये बढ़ रहा है, क्या इसके ऊपर जल्द लगाम लग पाएगी, क्या लगता है आपको?
देखिए, जो खालिस्तानी कट्टरपंथी और आतंकवादी हैं उनका जो सबसे बड़ा नेटवर्क है वो ए, कनाडा, यूके, ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड में है। और इनमें से चार जो हैं ये अमेरिका के साथ आई फाइव जो English speaking Anglo Saxon bloc है उसके हिस्सेदार हैं। तो जो कनाडा में हुआ है उसका असर है, बड़ी दुर्भाग्यपूर्ण घटना है। ब्रिटेन की सरकार को इस पे एक्ट करना चाहिए कि जहां फ्रीडम ऑफ स्पीच है तो वहां फ्रीडम ऑफ मूवमेंट भी है। भारतीय उच्चायुक्त जो है गुरुद्वारे में जा रहे थे उनको रोका जाए, ये उनके अधिकार की अवहेलना है। ब्रिटेन का भी जहां तक सवाल है, अगर आप देखें रविंद्र मात्रे के असैसिनेशन के बाद आज तक कोई कार्रवाई हुई नहीं उसके ऊपर भी, तो ब्रिटेन का भी जो एग्जीक्यूशन रहा है आतंकवादियों के खिलाफ हमेशा बहुत अच्छा नहीं रहा है। दूसरी बात यह है कि ब्रिटेन के अंदर भारत विरोधी तत्वों का एक बहुत बड़ा गुट है, क्योंकि वहां पे एक बहुत बड़ा मीरपुरी डायस्पोरा है जो भारत विरोधी कार्यक्रम करता रहता है।
जी।
हमने देखा है पिछले कई समय से कि आईएसआई की कोशिश रही है कि खालिस्तानी और इस तरीके से एंटी इंडिया जो भी एलिमेंट्स हैं उनको एक प्लेटफॉर्म पर लाया जाए।
हम्म।
और आप ही की चैनल में कुछ समय पहले आया था कि लश्कर तैयबा और खालिस्तानियों के बीच में गठजोड़ हो रहा है। तो इस तरीके की गतिविधियां हम देखते रहते हैं और ये दुर्भाग्य की बात है। भारत, हालांकि ब्रिटेन की सरकार उतनी कोल्यूसिविटी नहीं रही है जितनी कनाडा की सरकार की रही है। जैसा कि मैं कह सकता हूं कि कनाडा की सरकार तो यहाँ पे गुरुद्वारों में लोग इंसाइट कर रहे हैं।
विदेश मंत्री S Jaishankar जब अमेरिका के दौरे पे थे, यूएन जनरल असेंबली में शामिल होने के लिए गए थे, तो न्यूयॉर्क के बाद वो वॉशिंगटन आए और वहां पे भी उन्होंने कुछ बयान दिए। तो अमेरिका के सामने भी ये बात एक तरह से बातचीत में आई है। मैं आपसे भी और आपसे भी ये जानना चाहूँगी कि अमेरिका का इसमें क्या आप रोल देखते हैं? आपने आई फाइव की बात की, आपने उस गठबंधन की भी बात की जहाँ इंटेलिजेंस शेयरिंग भी होती है और जो वेस्टर्न नेशंस हैं, तो वैसे में क्या रोल अमेरिका का दिखता है यहाँ पे?
देखिए, बात यह है कि ये जो मैं समझता हूँ कि अमेरिका, कनाडा ख़ास तौर पर अमेरिकन कंट्रीज़ हैं, कनाडा बिल्कुल नॉर्थ में है, दोनों के बीच में काफ़ी गहरा संबंध है। नाटो के मेंबर हैं, आई फाइव के मेंबर हैं, जी सेवन के मेंबर हैं, बहुत गहरे रिश्ते हैं। और ख़ास तौर पर एक जो अगर एथनिक तौर पर देखा जाए तो बहुत गहरे संबंध हो जाते हैं।
हम्म जी।
तो मैं नहीं समझता हूँ कि अगर कोई चीज़ ऐसी होगी जिस पर अमेरिका को बहुत गहरा कंसर्न है या चिंता होती है तो कनाडा उन चिंताओं को इग्नोर कर सकता है।
हम्म।
तो अगर अमेरिका, जैसे जयशंकर साहब ने कहा कि हमारा अमेरिका हमारी जो चिंताएँ समझता है, और अगर अमेरिका कनाडा से बात करता है तो मैं समझता हूँ कि कनाडा भारत की जो सेंसिटिविटीज़ हैं इस मामले में, ख़ास तौर पर ये कि खालिस्तानी आतंकवाद के खिलाफ, वो समझेगा, उसके ऊपर एक्शन क्या लेता है वो बात दूसरी है, लेकिन समझेगा।
हम्म हम्म।
दूसरी बात, आपने एक जो इससे पहले कहा था कि <clears throat> कितना प्रभाव है खालिस्तानी आतंकवादियों का, कनाडा की एक बात करूंगा मैं, अभी यूके की बात नहीं करता हूँ, अलग-अलग कंट्रीज़ हैं वो। आ, मैंने पहले भी कहा था 400-500 लोग हैं वहाँ पर जो इन आ, हरकतों में जुड़े हुए हैं। ये अच्छा खासा नंबर है, लेकिन ये नहीं कि वहाँ पर अगर 4 लाख भारतीय हैं वो सभी उसमें इन्वॉल्व है।
जी।
ये तो हमें एक जो प्रपोर्शन है वो देखना होगा, एक जो सब्सटेंस है कि कहाँ तक हम इसके ऊपर में चिंता करें, कहाँ तक तो चिंता करनी लाजिम है।
हम्म हम्म
लेकिन दिक्कत यहाँ पर यह है कि किसी वजह से जो इलेक्टोरल डायनेमिक्स है या जो भी हो, उसकी वजह से ट्रूडो जस्टिन की आ, सरकार उनको समर्थन दे रही है। ये तो हमको ये जो देखना है, ये नहीं देखे कि 20 साल की प्रॉब्लम है।
हम्म।
हमें उम्मीद ये रखनी है कि, कि अगले कुछ समय में ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जानी चाहिए।
तो इस समय एक छोटा सा ब्रेक ले रहे हैं हम, बने रहिए हमारे साथ, जारी है Hum Log. बात सच है कि एक बड़ी तादाद है वहाँ पर भारतीयों की और उसमें से जो मेजॉरिटी है, बहुसंख्यक आबादी है, वो ये नहीं है। कुछ लोग हैं जो ये कर रहे हैं पर उनकी संख्या भी ठीक ठाक है। पर अच्छी बात यह है कि ज़मीन पे अभी तक बहुत ज़्यादा असर इसका नहीं दिख रहा है। स्टूडेंट्स यहाँ पर हमारे साथ जो कुछ मौजूद है, मैं आपसे कुछ सवाल लेना चाहूँगी। आप में से कुछ सवाल पूछना चाहते थे, आप, आपके पास माइक है? हाँ पूछिए, क्या पूछना चाहते हैं, किससे पूछना चाहते हैं?
अ, मेरा सवाल वीज़ा से रिलेटेड है।
जी।
अ, मेरी एक फ्रेंड ऑलरेडी है जो कनाडा में स्टडी करती है, राइट? तो मैंने उससे जब बात करी तो उसने मेरे को बताया कि अभी हम टेम्परेरीली अभी हम इंडिया वापस नहीं आ सकते हैं जो स्टूडेंट्स हैं। सो, और लेकिन यहाँ पे न्यूज़ में काफ़ी कहा जा रहा है कि इट्स ऑल फाइन, वीज़ाज आप जा सकते हैं।
हम्म हम्म
सो, मैं काफ़ी कंफ्यूज हूँ कि जहाँ पे वो ऑलरेडी स्टूडेंट्स हैं वो वापस नहीं आ सकते, तो फिर if we can already go और not.
Sorry, गलतफहमी है शायद उनकी, because typically the visa that she would already hold would be a multiple entry visa, और उनको इंडिया आने से कोई नहीं रोक रहा है और उनके पास वैलिड वीज़ा है कनाडा जाने के लिए, तो वो वापस कनाडा भी जा सकते हैं, तो ऐसा कुछ नहीं है।
अंडरस्टैंडेबली अगर वो स्टूडेंट वीज़ा पे है तो हाँ उनको अपनी अटेंडेंस वगैरह वो सारे एंगल देखने पड़ेंगे जब कॉलेज में या यूनिवर्सिटी में जहाँ भी वो पढ़ रही हैं, कोई ब्रेक टाइम हो उस दौरान आए, there is no problem at all.
ये भी एक चिंता बनी हुई कि जो लोग आए हैं, या जैसे आपका सवाल अभी यहाँ पे था कि जो यहाँ पे हैं उनके लिए ये चिंता है कि जब वहाँ पे जो लोग हैं वो अगर उनका आने जाने में इस समय तनाव है तो क्या जाना यहाँ से जो नई नए जा रहे हैं, पहली दफ़ा जाना चाह रहे हैं, आप पहली दफ़ा जाना चाह रहे हैं वहाँ पे आगे, तो उनके लिए कितना सब कुछ सामान्य है, क्या संभव है या मुश्किलें आ रही हैं?
तो ये जी नहीं जी, सामान्य है और रोज के हिसाब से बच्चे गए हैं अभी सितंबर इंटेक के लिए, अब नेक्स्ट इंटेक जनवरी की है, उसमें जाएंगे। वीज़ा आ रहे हैं, मोस्ट स्टूडेंट्स की वीज़ा फ्लाइट्स ऑलरेडी बुक हो चुकी हैं, जिनके वीज़ा नहीं आए वो आने वाले टाइम में वीज़ा फ्लाइट्स बुक करेंगे, तो वीज़ा आराम से प्रोसेस हो रहा है।
जी ठीक है, तो आप कम से कम ये चिंता जो है वो आपकी दूर हुई होगी कि क्या स्थिति है इस समय। आपका सवाल पूछिए।
नमस्कार सर, अ, जैसा कि आपने बताया कि ये जो इशू है वो थोड़े टाइम में सॉल्व हो जाएगा, बट जो खालिस्तान रिलेटेड प्रॉब्लम है वो तो आज़ादी से पहले की है, फिर उसके बाद पार्टीशन, फिर उसके बाद इंदिरा गांधी असैसिनेशन, फिर 84 में ऑपरेशन ब्लू स्टार और अब ये जो डिप्लोमेटिक रो चल रहा है।
हम्म हम्म हम्म
तो इन सब के बीच में एज अ स्टूडेंट जिसमें हमारा कोई इन्वॉल्वमेंट नहीं है, ना हम प्रो खालिस्तानी हैं ना हम एंटी हैं, सिर्फ हमारी करियर ओरिएंटेड पर्पज से जो जाना चाहते हैं, वो इन सब चीज़ों में अपना रास्ता कैसे नेविगेट करें?
जी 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 जी
हम्म ठीक है, एक एक आध सवाल और ले लूँ क्योंकि अब समय कम है, उसके बाद इकट्ठा जवाब देंगे आप। इनको यहाँ भी माइक, हाँ आप पूछिए फिर इधर माइक दीजिएगा। हम्म
अ, मेरा सवाल है जैसे खालिस्तानी सपोर्टर्स की तरफ से एक स्टेटमेंट आया था अ, हिंदू जो हैं वो कनाडा छोड़ के भारत वापस लौट जाएं।
हम्म
हिंदू जिनका इस मुद्दे से मेरे ख्याल से इतना ज़्यादा कुछ लेना देना भी नहीं है, उस इस इस मुद्दे को जो पॉलिटिकल मुद्दा है उसको एक रिलीजियस एंगल क्यों दिया जा रहा है?
हम्म हम्म ठीक है, एक डिवाइड वहां पर हो रहा है ये।
और अगर ये मुद्दा हाँ ये मुद्दा अगर आगे बढ़ेगा तो इस पे क्या स्ट्रैटेजी रहेगी हमें इसको सॉल्व करने के लिए?
हम्म ओके ओके, आपका सवाल क्या?
अ, जी, तो मेरा सवाल ये है कि जैसे अ, मैं एक सिख हूँ, तो मेरा भी बैचलर्स के बाद एक मन था कि मैं भी कनाडा बाहर पढ़ना पढ़ना चाहता था, लेकिन कहीं न कहीं ये मेरे माँ-बाप के मन में भी हिचकिचाहट है कि जैसे अगर मैं बाहर जाऊँ और जैसे मैं थोड़ा वोकल रहता हूँ ओपिनियन के रिगार्डिंग, तो मुझ पे खालिस्तानी लेबल बहुत ईज़िली लगा दिया जाएगा क्योंकि हाँ, अगर मैंने कुछ भी ऐसा कहा है, चाहे वो सरकार के विरुद्ध हो या कुछ भी, तो मुझे खालिस्तानी लेबल ईज़िली मिल जाएगा।
हम्म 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 जी हम्म हम्म
तो एक ये हिचकिचाहट है, चाहे वो मेरे माँ-बाप हो या जैसे मेरे सिख अ, जितने भी दोस्त हैं, तो उनके मन में एक हिचकिचाहट है, उसके बारे में आप क्या कहना चाहेंगे?
हम्म हम्म बिल्कुल ठीक है जी जी, एक मैं एक मिनट शामिल करना चाहती हूँ अब आलोक जी को भी हमारे साथ जुड़े हुए हैं।
मैं मैं समझ गया आपकी बात।
आलोक जी, आप इस सवाल का जवाब देना चाहेंगे जो आखिर में सवाल पूछा गया है कि हिचकिचाहट है खास करके सिख समुदाय में कि ये लेबल बहुत आसानी से लग सकता है। एक और सवाल इससे जुड़ा हुआ था कि जो हिंदू सिख डिवाइड करने की कोशिश वहां पे दिखती है, इसका हल सरकारों के स्तर पे बहुत समझदारी से करने की जरूरत है।
देखिए, इसमें शक की बात कोई भी नहीं है कि जो खालिस्तानी एक्टिविस्ट हैं उनका प्राइम एजेंडा यही रहा है कि किसी तरीके से इस तरीके की परिस्थिति कर दी जाए जिससे हिंदुओं और सिखों के बीच में तनाव बढ़े।
हम्म।
अगर आप देखें, और एक छात्र ने कहा ये प्री इंडिपेंडेंस की प्रॉब्लम है, बिल्कुल नहीं, ये प्री इंडिपेंडेंस की प्रॉब्लम नहीं है।
जी जी।
अगर कोई इसे समझता है तो बहुत ही गलत बात है।
हम्म।
ये कुछ समय पूर्व की पाकिस्तान स्पॉन्सर्ड समस्या है जो जियाउल हक के समय में पाकिस्तान ने भारत के अंदर स्पॉन्सर की और कुछ कारणों से फैल गई।
हम्म।
भारत के अंदर सिख समाज समझ गया है कि इस गतिविधि से हमें दूर रहना चाहिए। अब कनाडा के अंदर ये फैल गए क्योंकि उनको वहां पे एक एनवायरनमेंट मिल गया जहां वो कुछ बात कह पाए।
शरण मिली। हम्म हम्म।
जैसा एम्बेसडर गोयल ने कहा 400-500 से ज्यादा इनकी संख्या नहीं है, लेकिन ये लोग वोकल हैं। इनके खिलाफ जो राष्ट्रवादी सिख हैं या जो अन्य भारतीय मूल के लोग हैं वो सामान्यतः शांत हैं क्योंकि ये लोग हिंसा पे उतर आते हैं।
ठीक है। हम्म।
और कनाडा की सरकार ने कई बार हिंसा का कोई खास इनके खिलाफ कोई कदम नहीं उठाया।
हम्म।
अगर आपको मालूम है, पहले उज्जवल दोसांझ करके ब्रिटिश कोलंबिया के।
तो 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 सख्ती जो है वो कनाडा के सरकार के स्तर पे भी देखनी चाहिए जो अब तक नहीं हुई है। समय बहुत कम है, संक्षेप में आप जवाब दें।
जी, मैं बहुत छोटा सा मैं कहूँगा, आपने जो सवाल किया बाद में कि खालिस्तानी लेबल आराम से आपके ऊपर चिपक सकता है, नहीं, मैं आपको ये भरोसा दिलवाना चाहता हूँ, और क्योंकि मैं एम्बेसीज में काम कर चुका हूँ, मैं राजदूत रह चुका हूँ, कोई भी एम्बेसी कॉन्सुलेट ऐसा नहीं है कि वो देखते हैं कि अगर आप सिख हैं और आप बड़े फ्रैंक हैं, बड़ी कैंडिडली अपना ओपिनियन रखते हैं तो बोलते खालिस्तानी, ऐसा नहीं होता है, बिल्कुल नहीं होता है।
हम्म। हम्म। जी।
मैं आपको भरोसा दिलवा रहा हूँ, बड़े ध्यान से वो आप, आप हमारे बच्चे की तरह वहाँ जाते हैं ये, तो ये हमारी कोशिश होती है कि आप गलत हाथों में या गलत हाथों में नहीं पड़ जाएं।
हम्म।
हमारे लिए बहुत प्रेशस ग्रुप होता है ये, तो ये ऐसा नहीं होगा।
हम्म हम्म। जी।
आ, तो और एक दूसरी चीज़ जो आपने कहा हिंदू सिख डिवाइड, बिल्कुल नहीं होगा ऐसा।
जी।
ये सिख फॉर जस्टिस ने कॉल किया था तो कितने हिंदू आए वहाँ से, सब वहीं पर है।
हम्म। हम्म हम्म। अभी फिलहाल जैसा आप सब लोगों ने आश्वस्त किया कि स्थिति जो है सामान्य है, वहां पे जो स्टूडेंट्स हैं उनके लिए।
बिल्कुल नॉर्मल है, वहाँ पर कुछ भी ऐसा नहीं है, नॉट इवन वन परसेंट आप देखोगे अगर वहाँ पर जाकर, एवरीथिंग टोटली चेंज, कुछ भी नहीं है ऐसा, कोई परेशानी नहीं है।
हम्म। जाने आने में किसी को कोई परेशानी भी इस समय नहीं है और वीज़ा भी सामान्य मिल रहा है और आप भी वहाँ पर जल्द ही जाने वाली हैं, तो बेस्ट ऑफ लक आपको इसके
यस।
Thank you.
लिए। बहुत बहुत शुक्रिया आप तमाम लोगों का हमारे साथ जुड़ने के लिए। Hum Log में आज इतना ही।